हेलो इकोनॉमिस्ट, तो ये video post graduate course on statistics and econometrics का लेक्चर फाइव है। ध्यान रखें आप कि ये लेक्चर फाइव है, यानी कि फोर लेक्चर हम कर चुके हैं। तो हम इसमें स्टैटिस्टिकल कंसेप्ट रिव्यू कर रहे हैं, जिसमें हम एलिमेंट ऑफ स्टैटिस्टिकल थियरी एक कोटसियोनिस के बुक का पार्ट है, उसे ही देख रहे हैं। तो आज हम Expected Value और मीन को समझने की कोशिश करेंगे, क्योंकि ये अगेन एंड अगेन हमारे डिस्कशन में आ रहा है और मैंने कहा भी था कि मैं इसे और क्लेरिफाई करूंगा। और जो नेक्स्ट सेक्शन हम करने वाले थे एलिमेंट ऑफ स्टैटिस्टिकल थियरी का, उसके लिए इसे समझना आपको बहुत ज़रूरी है। तो इसे हम एक बहुत ही सिंपल एग्जाम्पल लेकर समझने की कोशिश करते हैं। जैसे कि मान लीजिए आप आपके पास कुछ ऑब्जर्वेशंस हैं, जैसे ये x है, यहाँ ऑब्जर्वेशंस है four five six seven eight और इसका आपको मीन निकालना है। तो बहुत ही सिंपल सा फॉर्मूला है। यहाँ पर n is equal to n is equal to five है और आपका जो मीन का फॉर्मूला होता है x bar is equal to summation x i by n। तो यहाँ जब आप इसका समेशन करेंगे तो आपका थर्टी आएगा और यहाँ थर्टी बाय फाइव सिक्स हो जाएगा। तो सिक्स आपका मीन निकल गया, जो कि एक बहुत सिंपल कैलकुलेशन है, आप सब कर सकते हैं। अगर मैं बोलूँ आपको कि आप Expected Value निकालिए, तब आप क्या करेंगे? तो Expected Value में क्या होता है कि हमारे पास हर ऑब्जर्वेशन की एक प्रोबेबिलिटी दी हुई है। जैसे कि फोर के अकर होने की प्रोबेबिलिटी ज़ीरो पॉइंट टू है, फाइव की भी ज़ीरो पॉइंट टू है, यानी कि हम अज्यूम कर रहे हैं कि सबके अकर होने की प्रोबेबिलिटी ज़ीरो पॉइंट टू है और टोटल प्रोबेबिलिटी जो है वो क्या होनी चाहिए, वो वन होनी चाहिए। तो ये ज़ीरो पॉइंट टू प्रोबेबिलिटी हमने असाइन कर ली। अब हमें Expected Value निकालना है, तो उसका फॉर्मूला अलग होता है। उसके लिए हम क्या करते हैं, जैसे ये Expected Value of x हमें निकालना है, तो हम x के हर ऑब्जर्वेशन को उसके प्रोबेबिलिटी से मल्टीप्लाई करके ऐड कर देंगे। जैसे कि यहाँ पे फोर है और इसकी प्रोबेबिलिटी ज़ीरो पॉइंट टू है, तो हम इससे इसे मल्टीप्लाई कर देंगे, फिर फाइव इसे ऐड कर देंगे, five multiplied by zero point two, यानी कि जो फाइव की प्रोबेबिलिटी है उसको हमने मल्टीप्लाई कर दिया। इसी तरह सिक्स की जो प्रोबेबिलिटी है उससे हम मल्टीप्लाई कर देंगे और इसी तरह करते करते जो भी है सबको उसके रिस्पेक्टिव प्रोबेबिलिटी से हम मल्टीप्लाई करते चलेंगे। और जब आप इसे ऐड कीजिएगा तो ये भी थर्टी ही आएगा, ये थर्टी नहीं आएगा, ये सिक्स आएगा। ये क्या आएगा, ये सिक्स आएगा।
इसका मतलब आपने Expected Value भी आपका वही आया और आपकी जो मीन है वो भी सेम ही आया। तो ये सेम कंसेप्ट हो सकता है, लेकिन सेम नहीं होगा। जैसे कि प्रोबेबिलिटीज अगर आप बदल दीजिएगा तो मीन आपका सिक्स नहीं आएगा, यानी Expected Value आपका सिक्स नहीं आएगा, कुछ और आएगा। यानी कि मीन और Expected Value बराबर नहीं होते हैं। पहला ये आप जान लीजिए, क्योंकि बहुत लोगों के मन में ये होता है कि मीन और Expected Value बराबर होते हैं। अब इसे हम एक और एग्जाम्पल लेके देखते हैं और उसके थ्रू भी हम Expected Value को समझने की कोशिश करते हैं। जैसे मान लीजिए आपके पास x तो दी हुई है और उसके साथ उसकी फ्रीक्वेंसीज भी दी हुई है। जैसे यहाँ four five six seven eight हमने लिया था और सबकी कुछ फ्रीक्वेंसीज भी दी हुई हैं। अभी सिंप्लिसिटी के लिए हम मान लेते हैं सबकी फ्रीक्वेंसी क्या है, सेम है, यानी कि फाइव है। तो यहाँ क्या होगा, n is equal to twenty five हो जाएगा। और जब आप इसके लिए जो फॉर्मूला यूज करेंगे वो क्या करेंगे, x bar is equal to F X I by N. और जब आप इसे पूरा ऐड करेंगे तो यहाँ वन फिफ्टी होगा और यहाँ पर ट्वेंटी फाइव होगा, n is equal to, और यहाँ भी आपका सिक्स ही निकलेगा, क्योंकि यहाँ पे क्या है कि हमने फ्रीक्वेंसी सेम ली है। अब फ्रीक्वेंसी हम अलग करेंगे तो हमारा जो मीन होगा वो भी अलग हो जाएगा। जैसे यहाँ पे जैसे ही हम यहाँ पे देख रहे हैं आप प्रोबेबिलिटी अलग करेंगे तो हमारा मीन क्या हो जाएगा, वो कुछ अलग निकल के आ जाएगा। लेकिन बात यह है कि इससे क्या फर्क पड़ता है, प्रोबेबिलिटी और फ्रीक्वेंसी की बात हम कर क्यों रहे हैं आखिर। अब ये बात आपको समझने की वाली है कि जब भी आप Expected Value का यूज करते हैं तो आपके कहने का सीधा मतलब होता है कि आप पॉपुलेशन की बात कर रहे हैं, पॉपुलेशन की बात कर रहे हैं। और जब आप फ्रीक्वेंसी की बात करते हैं या मीन की बात करते हैं तो आप सैंपल की बात कर रहे हैं। एक सैंपल की बात करें, ये जरूरी नहीं है कि हम सैंपल की ही बात कर रहे हैं जब हम मीन बोल रहे हैं तो, या फिर Expected Value बोल रहे हैं तो पॉपुलेशन की ही बात कर रहे हैं। हम Expected Value किसी एक सैंपल का भी निकाल सकते हैं, उसमें कोई प्रॉब्लम नहीं है। लेकिन बात यह है कि Expected Value के लिए आपको प्रोबेबिलिटीज पता होनी चाहिए। तो वो प्रोबेबिलिटी आप कहाँ से पता करेंगे? अब जो फ्रीक्वेंसीज होती हैं, जैसे कि ये जो फ्रीक्वेंसीज मैंने आपको बताई, ये अलग अलग हो सकती हैं, लेकिन ये तो जब आप सैंपल कलेक्ट करेंगे तो आपको पता चल जाएगा कि किस ऑब्जर्वेशन की कितनी फ्रीक्वेंसीज हैं, लेकिन किस ऑब्जर्वेशन की कितनी प्रोबेबिलिटी है वो आपको कैसे पता चलेगा, ये आपको कहाँ से पता चलेगा।
अब ये पता ही नहीं होता है हमें, एक्चुअली रियलिटी ये है कि ये हमें नहीं पता होता है कि किस ऑब्जर्वेशन की प्रोबेबिलिटी कितनी है। इसीलिए हम क्या करते हैं, हम अज्यूम करते हैं कि हाँ इस ऑब्जर्वेशन के अकर होने की प्रोबेबिलिटी इतनी है। ऐसा हम क्यों करते हैं? क्योंकि हमें सैंपल में तो पता होता है कि फ्रीक्वेंसी क्या होती है, फ्रीक्वेंसी को ही हम प्रोबेबिलिटी में कन्वर्ट कर सकते हैं। जैसे कि मान लीजिए कि ये फ्रीक्वेंसी है तो ये इसे प्रोबेबिलिटी में कन्वर्ट कीजिएगा तो ये ट्वेंटी फाइव बाय फाइव कर दीजिए, क्योंकि टोटल ट्वेंटी फाइव है, यहाँ भी twenty five by twenty five, five by twenty five, तो ये zero point two zero point two आपका निकल जाएगा और ये एक्सपेक्ट ये आपका कन्वर्ट हो गया प्रोबेबिलिटी में। और आप यानी कि जो आपका फ्रीक्वेंसी का यूज करके आप मीन निकालिए या प्रोबेबिलिटी का सेम होगा। तो ऑब्वियस सी बात है हम प्रोबेबिलिटी कैलकुलेट करने का कष्ट नहीं करेंगे, सिंपल जो फ्रीक्वेंसी हमने निकाली है उसी से हम अपना मीन निकालेंगे। लेकिन तब ये प्रोबेबिलिटी की बात आ कहाँ से गई, क्यों आ गई? एक्चुअली प्रोबेबिलिटी हम कभी कैलकुलेट करते नहीं, हम अज्यूम करते हैं, क्योंकि मैंने जैसा कहा Expected Value हम की जब हम बात करते हैं तो हम पॉपुलेशन के बारे में बात कर रहे होते हैं और पॉपुलेशन में हमें पता नहीं होता है कि किस ऑब्जर्वेशन की की फ्रीक्वेंसी कितनी होगी, यानी कि उनके अकर होने की प्रोबेबिलिटी कितनी है। ठीक, तो हम क्या करते हैं, अजम्पशन लेते हैं। जैसे कि यहाँ पे four five five six seven eight है, तो ऐसा हो सकता है कि हम सबका आ, के अकर होने की प्रोबेबिलिटी सेम ले लें, या फिर ऐसा होता हो सकता है कि इसकी प्रोबेबिलिटी हम जीरो पॉइंट वन करें, इसकी जीरो पॉइंट टू, इसकी जीरो पॉइंट फोर, फिर इसकी जीरो पॉइंट टू और इसकी जीरो पॉइंट वन, ऐसा भी हम कर सकते हैं। तो हम कुछ भी अजम्पशन ले लेते हैं, डिपेंड वो हमारे कॉमन सेंस पे डिपेंड करता है, हमारे विजडम पे डिपेंड करता है कि हमें कौन सा अजम्पशन लेना चाहिए। तो हमें पॉपुलेशन के बारे में एक्चुअली कुछ पता ही नहीं होता है, तो अजम्पशन से ही हम काम चलाते हैं। जहाँ तक सैंपल की बात है, मैंने आपको कहा कि वहाँ तो फ्रीक्वेंसी आपको पता ही होती है, तो फिर आप प्रोबेबिलिटी निकालेंगे ही क्यों? आप सिंपली आपका जो भी कैलकुलेट करना है, मीन, स्टैंडर्ड डेविएशन, वेरिएंस, कुछ भी कैलकुलेट करना है आप कर सकते हैं। इसीलिए मैं कह रहा हूँ कि चूंकि आप Expected Value सैंपल का भी निकाल सकते हैं, लेकिन जब Expected Value का जब हम यूज करते हैं तो वो पॉपुलेशन के कॉन्टेक्स्ट में ही होता है, वो पॉपुलेशन को ही दिखाने के लिए हम आ, करते हैं। अब इसका इसलिए हम करते हैं करते हैं क्योंकि पॉपुलेशन के बारे में हमें कोई आइडिया नहीं होता है, तो वहाँ हम प्रोबेबिलिटी से ही काम चलाते हैं, हमें फ्रीक्वेंसी निकालने नहीं जाते हैं। तो जब हम इकोनोमेट्रिक्स में कोई भी एस्टिमेशन करते हैं तो हम यही समझते हैं कि जो Expected Value है वो मी जो हम सैंपल मीन निकालते हैं या फिर आ, आप कहते हैं कि सैंपल स्टैटिस्टिक्स निकालते हैं, वो उसके बराबर होना चाहिए। बराबर होता नहीं एक्चुअली, क्योंकि ये एक थियोरेटिकल है। तो आपकी आपने जो थियोरेटिकल वैल्यू निकाल रखी है वही सही है कि नहीं उसकी कोई गारंटी नहीं है, क्योंकि वो तो थियोरेटिकल है। और सैंपल तो सैंपल ही है, सैंपल पूरे पॉपुलेशन से नहीं निकाला जाता है, पूरे पॉपुलेशन का कुछ पार्ट होता है, तो वो भी ट्रूथ को नहीं बताता है। और थियरी आपकी थियरी है, तो ट्रूथ एक्चुअली पता नहीं होता है। आ, हम एक अजम्पशन लेते हैं पॉपुलेशन के बारे में कि हाँ पॉपुलेशन ऐसा है, अपने कॉमन सेंस पे, अपने विजडम के बेसिस पे, और उसी अजम्पशन के बेसिस पे हम देखते हैं कि ये जो अजम्पशन, जो थियोरेटिकल वैल्यू है हमारी, वो सैंपल से कितना मैच करता है, सैंपल से कितना करीब है। अब ये सैंपल से जो हमने कंक्लूड किया वो इस थियोरेटिकल वैल्यू के जितने नज़दीक होगा आ, हम उसे कहेंगे कि हमारा एस्टिमेट उतना अच्छा होता है। तो ये पूरे इकोनोमेट्रिक्स में एक्चुअली यही होता है। तो मैंने आपको बता दिया, उम्मीद करता हूँ कि मीन और Expected Value की जब भी जिक्र आएगा तो आप समझ पाएंगे कि मीन और Expected Value क्या होता है। अब जैसा कि आप यहाँ पे जब आप सेक्शन डी में जाएंगे एलिमेंट ऑफ स्टेटिस्टिक्स का, तो यहाँ पे मैं बता देता हूँ, मैं उसे एक्सप्लेन नहीं करूँगा, मैं पहले ही आपको बता देता हूँ क्योंकि वो बहुत लेंदी हो सकता है। अब यहाँ पे देखिए, यहाँ कुछ रूल्स आपको दिखाई दे रहे हैं और आप इन रूल को पढ़ लीजिएगा। मैं सेक्शन डी नहीं करूँगा क्योंकि ये बहुत लेंदी हो जाएगा और इसका उतना यूज़ नहीं होगा। जैसे जैसे यूज आएगा इकोनोमेट्रिक्स में मैं बता दूंगा, आप खुद से ही पढ़ के समझने की कोशिश कीजिएगा। और अगर आपको इम्पोर्टेंट लगे समझना तो आप मुझे बताइएगा, मैं एक्सप्लेन कर दूंगा हर रूल को, या स्पेसिफिकली जो आपको रूल समझ में नहीं आए उसे मैं एक्सप्लेन कर दूंगा। ये रूल बस पढ़ने के लिए है ताकि आप Expected Value और मीन में डिफरेंस को और सिमिलरिटीज़ को समझ पाएँ। ये लगभग कुछ सिमिलरिटीज़ और कुछ डिफरेंसेस आपको मिलेंगे ही, तो इसका यूज आएगा इकोनोमेट्रिक्स में जैसे जैसे उस रूल को हम एक्सप्लेन कर पाएंगे। सभी रूल का एक साथ यूज नहीं आएगा, तो ये इसमें कोई प्रॉब्लम नहीं आएगा कि हम एक आ, कि हम बाद में इसे एक्सप्लेन करेंगे। कोई एक दो रूल आएगा तो उसे हम उस टाइम एक्सप्लेन कर देंगे, तो आप उसका कंटेक्स्ट भी समझ जाएंगे। यहाँ पे मैं एक्सप्लेन करूँगा, आप समझेंगे या नहीं समझेंगे जो भी होगा बाद में फिर मुझे एक्सप्लेन करना पड़ेगा। तो ये टाइम को मैं रिड्यूस करना चाहता हूँ कि कम से कम में कोर्स हो जाए और आप सेल्फ स्टडी जो आप कर रहे हैं उसे मैं प्रमोट करना चाहूँ। आप सेल्फ स्टडी करें, आप जो जो भी ये लेक्चर जा रहा है उसे आप बस एक सपोर्ट के जैसा देखें, क्योंकि स्पून फीडिंग करके आप कभी यू पी एस सी का एग्ज़ाम नहीं निकाल सकते, आर बी आई जैसा एग्ज़ाम नहीं निकाल सकते हैं। तो इस लेक्चर में इतना ही रहने देते हैं। नेक्स्ट लेक्चर में हम आगे बढ़ेंगे, यानी कि हम एलिमेंट ऑफ स्टैटिस्टिकल इन्फ्रेंस के बारे में चर्चा करेंगे, जो कि बहुत ही इंपॉर्टेंट है। इससे न्यूमेरिकल्स भी पूछे जाते हैं, तो इसे मैं कोशिश करूंगा कि अच्छे से एक्सप्लेन करूं। So thank you for joining this session.